हलो फ्रेंट्स, वल्कम बैक टू माई चैनल, वीडियो विद क्रितका और मैं हूँ आप सब की फ्रेंड क्रितका, जैसे हैं आप सब आई वोप, आप सब बहुत अच्छी होगे फ्रेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सब के साथ यहाँ पर शेयर करने जारी हूँ कि आप घर पर बैक्स कैसे बनाएं, सिर्फ दो इंगिडियेंट को यूज़ करकर आप मार्केट जैसा बैक्स घर पर बनाकर तयार कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल आसान तरीका है और मैंने आपके साथ पहले भी वीडियो शेयर की हूँ है, जिसमें मैंने हाथ पैरों की आप बैक्सिंग कैसे करें, अंडराम्स, आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि लागडाउन में बहुत जादा लेडियो के साथ प्रॉब्लम थी, कि वो अपने फेशेल हेर से चुटकारा क कैसे पाएं, अपर लेप, चेन एरिया, साथ ही साथ अपने हाथ पैरों की बैक्सिंग हो गई, अडराम्स हो गई, जो कि लेडियो के लिए हर मन्थ हुंदा मीडेट रहता है, कि उन्हें पारलर जाना ही पड़ता है, और जो कोबिद नाइंटीन का डर चल रहा है, इसकी व वीडियो थे, उन पर आप सब लोगों ने बहुत जादा प्यार गिया, बहुत जादा सपोर्ट किया, तो फ्रेंड्स, वहाँ पर भी आप लोगों के बहुत जादा कॉश्चन्स थे, काफी लोगों के लिए मेरे वीडियो बहुत जादा हेल्फुल रहे है, 90% मैं अगर आप वीडियो को अध्यान से नहीं सुनेंगे, जो मैं आपको बता रही हूँ, तो फिर आपसे कही न कहीं मिस्टेक छोड़ी सी हो जानी है, तो फ्रेंड्स, आज आप इस वीडियो को पूरा देखेगा, एंड तक देखेगा, तो मैं आपके साथ यहाँ पर एक बार फिर से लेकर आई हूँ इसी वीडियो को कि आप घर पर होमेड वैक्स कैसे बनाएं, बिल्कुल मार्केट जैसा वर्ट करता है यह, और इस वैक्स को आप अपने फेशल एर के लिए यूज़ कर सकते हैं, आपर लिप के लिए यूज़ कर सकते हैं, हैंड की वैक्स की पसंद आता है तो वीडियो को लाइक दिरूप किजीगा, साथी कमेंट करके जरूर बिताएगा कि आपको आशकी मेरी चानकारी कैसी लगी, और अगर आपका कोई भी कॉस्चिन है, तो आप मुझी कमेंट वोक्स में कमेंट करके पूस सकते हैं, साथी प्रण्स अगर आप पर एक पैन को गर्म करने के लिए रखेंगे, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम दो इंगिरेंट यूज करेंगे, चीनी और नीबू, मैंने यहाँ पर यह चीनी ली हुई है, और मैं आपको रेश्यू दिखा देती हूँ, वैसे तो मैं अन्दास से भी बना लेती तो एक छोटा कटोरी मैंने चीनी डाल दी है, इसके साथ ही मैंने यहाँ पर ले लिये है, लेमन, अगर आप एक बड़ी कटोरी चीनी लेते हैं, तो आपको दो नीबू जरूत होगी, और आगर आप छोटा कटोरी चीनी ले रहे हैं, तो फिर आपको एक ही लेमन यूज कर जाए तो हमें इसे अच्छी तरीके से पकाना है मिलाना है और इस पैक्स को बनाने में फ्रेंड्स आपको लगने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट और जैसे ही इसमें उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तो अब हम इसमें एड करेंगे नीवू देखें बहुत सारे देखेंग हो मैं बनी रहती है तो एक नीवू ड़ाई है और यी नीवू थोड़ा सा ताइट होडा दा फृज्ज में रखे रखे तो फ से पहले वाली जो टाइम होता है अगर आपको भी रेस्पीज वगरा बनाते हैं को स्पीड डिस बनाते हैं तो आपने देखा होगा तो देखें इस तरीके से जब इसमें बबल बना स्टार्ट हो जाते हैं इसके किनारों पर यह जो चाशनी है बहुत ही गाड़ी-गाड़ी स चिपकना स्टार्ट हो जाती है कि चीनी की एक तरीके से चाशनी ही बन गई है जो बैक्स बनने जा रहा है तो आप इस कंडिशन में अब हम इसे दो मिनट और पकाएंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे तो मैं यहां पर इससे आपको दिखाने की कोशिश कर रही थी कि देखे जब आप इसे स्पूंज इस तरीके से नीची की तरफ को गिराएंगे तो यह कुछ एक रणिंग कंसिस्टेंसी में आ जाएगा इसके बाद मैंने यहां पर हाथ पर पानी लगाया हुआ है तो आप की एरफुल से चेक कि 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 इतना चिपक रहा है आपको इसे बह पतला दिख रहा है थोड़ी ही देर में यह और भी ज़्यादा काड़ा हो जाएगा ने गैस की फ्लेम को बंद किया था तब यह कितना काड़ा था और इस टाइम यह बहुत ही नॉर्मल बोलते हैं कि हलका सा गुनबुना जिसे कहा जाता है यह सिर्फ उतना करम है और देख सकते हैं असा कुछ नहीं है कि इसमें रेशियो में कम जादा हो जाएगा लेमन आपकी जो चीनी है इसको जल्दी जमने नहीं देता है और इस तरीके की फॉर्म में लेकर आता है साथी फ्रेंट्स यह हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफित है तरीके से दिखा स्ट्रिप चाहिए तो यह आपको इसली मिल जाएगी तो अगर आपके पास यह वैक्सिंग स्ट्रिप नहीं है तो मैंने आपको और भी वीडियो में बताया हुआ है कि आपको जीन्स का कपड़ा लेना है मैं बोलूगी या फिर कोई बहुत मोटा कॉटन का कपड़ा हो अगर आप सही मैथर से यूज करेंगे तो आपको इसका रजल्ट हंडेड परसेंट मिलेगा फर्स्ट आपको बैक्स अच्छी से बना कर रेडि करना है तो चार्चे लोगों की कोई रिस थी कि मैं आपने ही मैथर बताया मेरी तो स्किन निकल गई ऐसा कैसे हो सकता है गईस सकते हो से कि अगर अपका ये थोड़ा सा ज्ञादा कर जाता यह तो आप इसे फिर से गरम करकर यूज कर सकते हो और यूज कैसे करना है एक बार मैं फिर से आजmore की वीडियो में बता देती हूँ दिखा देती हूँ कि वर्प कर रहा है या नहीं कर रहा है इसके लिए सबसे पहले आपको उपने हाथ पर देखे लगाना है टेलकम पाउडर पाउडर के उपर भी बहुत जादो कोश्चन्स आते हैं कि हम पाउडर कौन सा यूज़ करें आप इसे अपाउडर लगाना है इसके बाद आपको ये बैक्स लेना है देखे तो मैं इसे अपलाई कर लेती हूँ पहले अच्छे से बिल्कुल नहीं होता है मैं आपको ओन कैबरा मैंने पहले भी दिखाया था अच्छे से कि ना तो आपकी इसके निकलेगी ना कुछ होगा और ये बिल्कुल भी तेज गरम नहीं है आप इसे इजी लिए यूज़ कर सकते हो तो देखे हमने इसे अपलाई कर लिया इसके बाद हम वैक्सिंग स्ट्रिप को अपने हाथ पर रखेंगे इस तरीके से अभी थोड़ा सा बोलेंगे कि बादिश वाला टाइम है बादिश वाले टाइम पर थोड़ा सा मौस्चेर जैसा मौसम होता है तो आप थोड़ा सा बोलेंगे कि पसीन आपके स्किन पर बिल्कुल ही होना चाहिए आपकी स्किन ड्राइ होनी चाहिए तब भी आप इसको नहीं बैक्सिंग कर सकते हैं रेडियो फ्रेंट्स ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ज़्यादा है आप सबी लोगों के questions के answer आप लोगों को यहाँ पर मिल गए होगे मिलती हूँ मैं आपसे next वीडियो में तो friends आपको ये strip देखे इस तरीके से लगा लेनी है इसके उपर आप फोड़ा सा पाउडर लगा लेजिए और इसके बाद हम इसे हलका सा रफ करेंगे और इसके बाद हम इसी निकाल देंगे तो देखे completely wax हाथ से निकल गया है और अगर आपको लगी कि आप दुबाता से strip लगा सकते हैं तो दो से तीन उपर भी आप इस तरीके से लगा कर इसको हलका सा इस तरीके से निकाल सकते हैं तो आप लेखूगे कि हैंड़ जो ये side मेरे थोड़े से हैं yes इनको निकाल देती हूँ ये वीडियो आपको कैसा लगा मेरे साथ जरू शेयर करना पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक देना तक के लिए टेक केर बाई बाई